हलो दोस्तों मैं आपका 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 एड़ोगें दिर्यश कुमार शर्मा फाउंदर ओफ आइटेश जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस के अंदर आपको एक बेसिक इंटोड़क्शन जया था अबाउट लॉट एंड एकनॉमिक्स उसी तरीके से आज हम उस एक 1872 तो यह ऐसा टॉपिक है जिसके स्टड़ी ग्रेजोशन लेवल से लेके प्रोफेशनल लेवल कर हर लेवल के स्टूडेंट को करनी पड़ती है तो आज हम एक बेसिक इंटोड़क्शन पढ़ने जाएंगे किसके बारे में इंडियन कॉंट्रेक्ट एक 1872 समझ मारा है चलिए तो आज हम बात करते हैं इंडियन कॉंट्रेक्ट एक 1872 जो एक्ट है इसमें सबसे पहरा कोशन जो हमारे सामने आ रहा है वो यही है कि सर हमें जो फ्रीडम मिली थी वो मिली थी 1947 और यह जो एक्ट बना था वो बना था 1832 तो क्या ऐसा पॉसिबल था कि फ्रीडम से पहले भी को सरे लोग नहीं होंगे यह कि यह जो एक्ट था वो इंडियन पार्लिमेंट के अंदर ही बिटिश गॉर्मेंट में पास किया था और इस एक्ट को अरॉंड सवा सो साल से भी जादा हो चुके हैं और आज हम इसी टॉपिक को इंडेप्थ में जाके पढ़ने की क जोशिश करें ने तो चले चले टो देखिए इंडियन कॉंड्रेक एक्ट जो आया था वो कब आया था यह एंटिव फोसे फ़र्स डे ऑफ सेप्टेम्बर अठारा सो बहात था मतलब की 1422 अहाँ अच्ट वाफ्टर के सेप्टेम्बर के महीं में के फर्स डे के अंदर ये एक्ट क्या हुआ दउछे लाघू हुआ था, क्यूंकि जिस साल यह एक्ट लाघू हुआ था, उसी साल के बाद क需 लेके होने वाली, जितने भी ट्रान्जेक्शन थी, उसको गवन करने के लिए एक कानून आगया था, जिसका नाम का इंडियन कॉंट्रेक्ट एक्टॉ Although starting में यह ऐक्ड था बहुत वाफ्ट था, इसके अंदर बहुत सारे provisions थे contract को लेकि पर ये जो contract act था, धीरे धीरे सब parts के अंदर divided हुआ और इसी में से दो famous act निकलते रहे थे एक था आपका Indian Partnership Act 1932 और एक था sales of goods act 1932 तो अगेंग आपके इब्ँबर टो अभी हम बढेंगे अभी हम पढ़ेंगे कि इंडियान कॉंटेंट एड जो आया था वो का वाया था रचे फॉर्स्ट डे ओफ सेप्टेंबर येस इसको इसी तरीके से रिटका दाएगा फॉर्स्ट डे ओफ सेप्टेंबर 1872 चलिए अब इसमें एट लाइन माने लिखिया है ये क्यों निखा देखिए अप्चुली में पहले जो था इंडिया में जे एनके को लेकर स्पेशल प्रोविजन बनाए रहे थे आर्टिकल 370 जिसकी वाजा से बहुत सारे ऐसे एक्ट थे जो जे एनकी की बॉंड रिस पर अप्लिकेबल नहीं होते थे बड़ थेंक्स ऑवर गॉर्णमेंट जिनोंने पूरे के पूरे एफर्ट के साथ अब उस आर्टिकल 370 को हटा कर वो सारे के सारे लॉस वो सारे के सारे एक्ट जो पहले जे एनके में अप्लिकेबल नहीं होते थे अर्टिक आप्लिकेबल तो जे एनके अर्टिकेबल यह बार कहां नहीं है यह बार नहीं है यह बार नहीं है और यह कब आया था फोर्स में एक्ट? 31st अक्टूबर 2019 तो थैंक्स तो अल अफ यू और थैंक्स तू मी आलसो कि आज के बाद जितने भी एक्ट जो थे यह कम एक्ट पढ़ रहा है इसके अलावा बहुत सारे एक्ट थे जो जे एनके में अप्लिकेबल नहीं होते थे उस निल के बाद अब हो एक्स भी जे एनके में अप्लाई हो रही है तो शोटी सी चीज़ समझ में आ रही है कि इंडियन कॉंट्रेक्ट है कब आया था फॉर्स्ट डे ओफ सेप्टेंबर पहले यह जे एनके में अप्लिकेबल नहीं था लेकिन एक डेट के बाद अब पहला है हाओ टो मेड कोंट्रेक्ट कैसे बनते हैं को कैसे पोडा किया चाहता है और उसी के लिए हमारी श्टीस को मैंने ने आज की वीडियो के दौरव दो सेदा में डिवाइट करूँ रहे हैं पहला डिफ्रेंस बिवीं कॉंट्रेंट के बीच में एक मेजर डिफ्रेंस होता है जो लेंद की उसलुट अज़िए की कि पूसते हैं की एडिफ्रेंक जा होता है तो बोलता है agreement or contract तो सेम होता है पर अगर वही question किसी professional या professional study करने वाले student से सुचा जाए कि what is the difference between agreement and contract तो आज हम करेंगे difference between agreement and contract चलिए तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि what is contract contract जो define किया गया है वो define किया गया है section 2 clause h of Indian contract act 1812 येस ये क्या होता है section section is that visit of act जो define करती है कि उस चीज़ का क्या मतलब है general hierarchy क्या होती है section, subsection clause, sub clause, पहरा, पहरा पर एक exception याद लखना knowledge के लिए जिदिवर के लिए जो भी definition section होता है वो किस में बताया जाता है section 2 में और section 2 में हमेशा section के बाद जो आता है वो क्या आता है according to section 2 clause h of Indian contract act states that an agreement enforceable by law मतलब कि contract का मतलब है कोई भी ऐसा agreement which is enforceable by law तो दो टम्स हमारे सामने आई है पहला agreement और दूसरा तो चलिए एक छोटी सी definition मैंने आपके साथ discuss करी कि contract का मतलब होता है कोई भी ऐसा agreement हिंदी में इसको हम समझोता कहते है कोई भी ऐसा समझोता which is enforceable by law अब इन दो टम्स को समझना बहुत जरूरी है तो पहली टम्स हमारे सामने what is agreement and दूसरी टम्स है what you mean by enforceable by law तेखिए एक्रिमेंट का मतलब होता है दो चीजे पहला offer और दूसरा acceptance येस आपने सही सुना कि agreement is the combination of two things offer plus acceptance offer का मतलब क्या है offer is like proposal जैसे कि मैंने आपके सामने एक proposal लगा कि मैं आपको ये मार्कर 20 रुपे में बेच दूँगा अब आपका reply को में क्या करूँआ wait करूँआ या तो आप इस proposal को क्या करेंगे accept करेंगे या फिर reject करेंगे अगर आपने मेरे offer को ठुकरा दिया reject कर दिया तो ये तो क्या मतलब वह इसका कि जब भी भी कोई offer क्या होता है accept होता है then it becomes an agreement तो क्या मतलब वह agreement का offer plus acceptance offer ये proposal मतलब जब कोई इंसान अपनी willingness देखा रहा है किसी के सामने इस intention के साथ कि सामने वाला क्या करेगा उस पर एक positive reply देगा तो ये जी समझ में आ गई कि agreement विजब offer plus acceptance तो अब हम बढ़ेंगे what do you mean by and forceable by law देखिए अभी जो हमने पढ़ा कि agreement is the combination of offer and acceptance तो क्या मतलब है क्या सिर्फ agreement ही enough है contract बनने के लिए answer is no क्यूंकि दूसरी टरम उतनी ही important है जितनी first term जरूरी है contract के लिए क्योंकि enforceable by law का मतलब होता है कोई भी ऐसा agreement जिसके against you can take legal action means अगर माल लीजिए किसी के साथ मैं एक agreement करता हूँ suppose that social nature का agreement कि चलो आज शाम को हम dinner करने के लिए जाएंगे मैंने offer रखा और सामने वाले person ने क्या गरा उसकी acceptance दें बट अगर शाम को मैं किसी reason की वजह से उसके साथ dinner के लिए नहीं चापाया तो क्या वो मेरे against legal action ले सकते हैं answer is no तो यहीं बताने की कोशिश के जारी है कि enforceable by law का मतलब होता है जब कोई भी person किसी ऐसे agreement के against क्या ले सके legal action ले सके तो उनी agreement को क्या माने जाएगा contract माना जाएगा means अगर कोई ऐसा agreement है जिसके against to can't take a legal action then that agreement doesn't become contract is it clear yes अब हम बात करेंगे essential elements to become valid contract yes तो अब हम बात करेंगे कि एक contract को valid होने के लिए as per law क्या क्या essential requirements होती है क्यूंकि अगर किसी contract के अंदर ये elements available नहीं है तो वो contract according to law valid contract नहीं माना जाएगा और अगर वो valid नहीं होता तो उस contract के regarding are legal remedies aware नहीं कर सकते हैं तो जैसे मैंने अभी थोड़े पहले आपको बताया कि contract is agreement plus enforceable by law ऐसे ही अगर पढ़ेंगे कि 8 contract को valid होने के लिए क्या क्या जरूरी होता है तो चलिए हम start करते है element number one lawful offer plus acceptance what do you mean by lawful lawful means जो Indian contract act के accordingly कुछ requirements बताये गई हैं वो होनी जरूरी है means कि अगर contract है तो बनने के लिए सबसे पहले आपको क्या देना पड़ेगा एक offer और सामने वाला उसको क्या कर सकें accept कर सकें तो पहली requirement क्या है lawful offer and acceptance तो समझ में आ रहा है कि किसी भी contract को valid बनाने के लिए एक offer और सामने से उसका एक positive reply क्योंकि अगर यहीं नहीं है तो आगे की दो बार होई नहीं सकती तो पहला element के लिए रोगया yes lawful offer plus acceptance चलिए अब second element के दरफ move करते हैं कि किसी भी contract को valid होने के लिए क्या होना intention to create legal relationship yes अभी जैसे मैंने आपको थोड़ी देर मताया था कि agreement enforceable by law means अगर मैंने जो आपको बताया कि डिनर करने के लिए किसी के साथ क्या करा है agreement करा तो क्या उसके अगेस legal remedies या legal action लिए रखता है answer is no तो it means जो भी agreement social या domestic nature के है उन agreement को हम valid contract का नाम नहीं देंगे मतलब अगर कोई commercial nature का contract है या agreement है then you can take a legal action otherwise you can't take a legal action तो दो बाते हैं हमाने सामने विद्द के लिए हो गई पहला एक lawful offer acceptance और दूसरा वो क्या create करें legal relationship create करें तो समझ में आ रहा है yes अब थर्ड एलेमेंट है lawful consideration consideration क्या है देखें consideration अपने आप में ये most important अब है consideration का अगर हम literally meaning समझें तो something in different something in different का मतलब कुछ के बदले कुछ जैसे कि अगर मान लीजिए मैं free of cost आपको अपनी bike देता हूं कि जाओ इसे घुमाओ जो मर्जी करो और कल को अगर उसमें कोई problem होती है तो क्या आप मेरे गेश्ट को legal action ले सकते हो answer is no अगर वही पाइट मैंने आपको बीस हजार उपर में बेची हो offer दिया हो और आपने बीस हजार उपर में अगर वह बाइट उससे friendly हो then you can take a legal action answer is yes तब आप एट legal action ले सकते हो क्योंकि we have a consideration मैंने आपको क्या दी बाइट दी और उसके बज़े में रिटन में क्या मिला मुझे बीस हजार उपर तो मतलब no consideration means no contract तो समझगार है ति किसी भी contract के valid होने के लिए क्या होना जरूरी है consideration का होना जरूरी है अगर free of cost कोई agreement हो रहा है तो वह valid contract नहीं माना जाएगा but later on मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसी situation है जहां पर no consideration के बावजूद भी वह contract क्या मन देगा valid माना जाएगा but for the time being consideration नहीं तो contract नहीं समझ मांगा तीन element अब चुत्य element जो आपने आपने बहुत जरूरी है capacity of parties मतलब हर एक इंसान contract कर सकता है मतलब सही वार कि हर एक इंसान के पास वो अधिकार है वो राइट है कि वो क्या कर सके contracted कर सके but law को कभी भी सीधा बढ़ने से पहले उसको टेड़ा पढ़ना जरूरी है क्योंकि law में उसकी exception अपने आप में बहुत जरूरी होती है तो क्या बोलाग है every person have the capacity to enter into the contract except तीन लोग वो कौन है minor unsound mind जिसको lunatic भी कहते है and person disqualified by law yes यह ऐसे तीन लोग है जिनको यह अनुमती नहीं है कि वो contract कर सके और अगर वो यह contract करते है तो उसको क्या नहीं माना जाएगा valid contract नहीं माना जाएगा means कि हर एक इंसान contact पर सकता है except तीन लोगों के minor unsound mind and disqualified by law although यह सारी चीजे in depth हम आने वाले chapters में पढ़ेंगे अभी बस चोड़े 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 इसको भी बता करते है minor means a person who does not attain the age of 18 यह कहां दिखा है यह लिखा है Indian majority act के अंदर कि जिस इंसान की age 18 worst नहीं है वो according to law क्या माना जाएगा minor माना जाएगा और minor को contract ना एंटर होने का अधिकार नहीं होता समझ में आ रहा है तो हर एक इंसान contact पर सकता है except minor unsound mind and person disqualified by law person disqualified law means कि कुछ लोगों की एक लिस्ट बता रखिए जैसे कि इंसॉल्वेंट alien enemy यह ऐसे लोग है जिसको बताया गया है कि वो क्या नहीं कर सकते lawful contract में एंटर नहीं हो सकते समझ में आ रहा है तो चार पाइंट अपर क्लिए होए lawful offer होना चाहिए lawful acceptance होना चाहिए intention कर सुनी चाहिए legal relationship consideration होना जरूरी है उसके साथ साथ parties के पास वो power हो की वो contractor सके अब तीन लोगों को बताया गया कि जो contract नहीं कर सकते तो समझ में आ रहा है ऐसे ही पाच्वा point जो है वो अपने आपने बहुत जरूरी है free consent क्या मतलब होता है consent का मतलब होता है किसी बात पर agree होना agree मतलब बिना pressure के उसकी सह्मती लेहना means जब कोई इंसान same thing और same sense पे दूसरे रहती के साथ agree करता है जैसे चोटा से example में देता हूं मान लीशे मेरे पास three bikes black, red और white मैंने अपने friend के सामने offer रखा कि मैं अपनी एक बाइक पचास हजाओ उर्प में बेचने के लिए तयार हूं मैं सोच रहा हूं कि मैं अपनी black बाइक उसको बेच रहा हूं जबकि वो क्या सोच है कि लगता है कि सर अपनी white कलर की bike बेचना चाहते हैं मतलब हम दोनों क्या same thing और same sense पर agree कर रहे हैं नहीं मेरा point of view black bike का है और उसका point of view white bike खरेंगने का है तो क्या हम दोनों की जो sense है वो same है answer is no तो क्या उसकी ये consent free मानी जाएगी answer is no और इसी time को हम consensus and item का नाम भी देते हैं तो it means contract करने के लिए consent का free होना ज़़ोली है और अगर वो consent free नहीं है by इन पांच element के द्वारा है उस consent को free नहीं माना जाएगा तो means अगर वो consent caution लिखा के मतलब ड़ा धूंता के ली गई है on a gun point अगर मैं आप से गया कम आप मुझे अपने बाइप बेज दीजिए अगर उस तरीके की consent है तो वो valid consent नहीं मानी जाएगी fraud करके किसी के साथ undo influence करके किसी को misrepresent करके या mistake करके अगर आपने किसी से वो consent ली है तो वो valid consent नहीं मानी जाएगी और इस तरीके consent के बाद अगर कोई contract होता है तो वो valid contract नहीं माना जाएगा तो means पांच चीज़े अभी तक हमें समझने आ गई है valid contract के लिए पहरा lawful offer दूसरा intention to create legal relationship तीसरा consideration चोथा capacity of parties and the fifth one is free consent अगर वो consent फिरी नहीं है इन पांच में से किसी के द्वारा affected है तो उस तरीके की consent के द्वारा किया गया contract valid contract नहीं माना जाएगा तो समझना रहा है चलिए अब हम बात करते हैं 6th day lawful objective lawful मतलब क्या होता है कहता है अगर किसी illegal objective को लेके या against the public policy को ही आप contract कर रहे हो मतलब किसी को मारने का ठीक है किसी को सुपारें देने का अगर आप कोई agreement या contract कर रहे हो these type of contract is not valid as per law पहली बात तो यह agreement होंगे contract बनेंगे नहीं and registration although law के अंदर ये कहीं नहीं बताया गया कि contract सिफ writing में ही हो means जब यह act बना था तब यह बोला गया था कि contract in writing भी हो सकता है और oral भी हो सकता है पर अपने ही benefit के लिए यह जरूरी है कि agreement या contract किसमें होना चाहिए writing में होना चाहिए और उसका registration करवाना क्या है compulsory है क्यों compulsory है जैसे मान लीजिए इसमें बोला गया है कि अगर कोई इंसान immobile property मतलब land या building वजारा बेच रहा है और अगर वो उस land or building को बेचना चाहता है तो उस तरीके के contract का writing plus registration करवाना compulsory है क्योंकि अगर वो registered नहीं होगा तो उस situation पे आप legal remedies अभेर नहीं कर पाओगे तो contract के लिए अभी तर हमने साथ element क्या क्या पढ़ लिए पहला कि lawful offer and acceptance, intention to create, legal relationship, lawful consideration, उसके बाद capacity of parties, free consent, उसके बाद lawful objective and seventh one is writing and registration तो यह साथ element अभी समझ में जरूरी है पहला certainty, certainty मतलब क्या हो, certainty का मतलब होता है TNC मतलब कि जब भी आप किसी के साथ के contact करो तो उसकी legal terms क्या होनी चाहिए clear होनी चाहिए क्योंकि अगर उसकी legal terms clear नहीं है तो अगे उगल वाली बाद मैं black bike सोच रहा हूं बेट में की और सामने वाला उसको white color की bike समझके खरीद रहा है तो TNC क्या होनी चाहिए clear होनी चाहिए और certain होनी चाहिए तो आठ पॉइंट समझने आगे है नाइन तो टेंट बहुत सिंपल है पॉसिबल टूपर अगें वही चीज अगर माद लीजिए कोई ऐसा contact है जिसकी जो performance है वह possible ही नहीं है जैसे कि आपने सुना होगा मैं ते लिए चांग तारे चोड़ के लिए होगा कि भाईया वही contract valid है जिसकी जो performance है दोनों पार्टी क्या कर सके फुल्फिल कर सके क्योंकि अगर दोनों पार्टी में से कोई भी पार्टी lawful तरीके से performance फुल्फिल नहीं कर पाएगी या impossible nature भी performance होगी तो उस तरीके के contract को को valid नहीं माना जाए तो समझ में आ रहा है and the last one is not expressly declared void मतलब कुछ ऐसे contract है जिसे law ने specifically mention कर रखा है कि भाईया अगर ऐसे contract करते हो तो वो वाईड माने जाए जैसे वेजरिंग एग्रिमेंट है किसी को शादी करने से रोकने का एग्रिमेंट है तो उस तरीके के contract एग्रिमेंट को specifically लोग ने mention कर रहा है कि यह valid नहीं हो गया तो these are 10 elements which are compulsory to make a valid contract समझ में आ रहा है तो I hope आपको यह सारी चीज़े समझ में आने होगी and next videos पे अंदर हम इसे topic के times of contract के बार करेंगे thank you so much and it's all for today कर दो कर दो झाल झाल